आज के इस एडिटोरियल में हम बात करने वाले हैं रूस और यूक्रेन के संबंध में। Dangerous moment कि हम कई दिनों से देख रहे हैं, कई दिन क्या कई महीने हो गए, फरवरी से इसकी शुरुआत हुई थी यूक्रेन वार की, तो लगातार जो है वार की सिचुएशन बनी हुई है। तो वर्तमान में जो क्षण है ये क्षण बहुत ही खतरनाक है, Dangerous moment, यानी कि ये जो यूक्रेन वार है अब एक बहुत ही खतरनाक क्षण पे आ गया है, खतरनाक मोमेंट है। एडिटोरियल पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। पुतिन शुड सी सेटबैक्स। देखो, रूस की जो सेनाएँ यूक्रेन में लगातार जो है अपना प्रसार करती चली जा रही थी, अभी हाल ही में क्या देखने को मिला है, यूक्रेन की ओर से रशिया की जो फोर्स है उनको बहुत ज़बरदस्त झटका लगा है। सेटबैक का मतलब होता है विफलता का हाथ लगना। आप जो प्रयास कर रहे हो उन प्रयासों में मान लो कोई रुकावट आ जाए तो उसको बोलते हैं सेटबैक, एक ज़बरदस्त झटका लगना। तो Putin should see setbacks as evidence. तो रूस को जो नाकामयाबी मिली है या जिन झटकों का सामना करना पड़ा है, इनको, इन सेटबैक्स को पुतिन को देखना चाहिए एक प्रमाण, प्रमाण के रूप में। एज का मतलब होता है के रूप में, एविडेंस है ना, प्रमाण के रूप में। Of the irrationality of war. देखो, कोई भी चीज़ इरेशनल है इसका मतलब है वो लॉजिकल नहीं है, वो तर्कपूर्ण नहीं है, तर्कयुक्त नहीं है। तो कुल मिला के पुतिन को समझना चाहिए क्या युद्ध की तर्कहीन, यानी कि ये जो युद्ध है ना ये तर्कपूर्ण नहीं है, ये इरेशनल है, यानी कि एक लॉजिकल नहीं है, है ना, ये मतलब हुआ इसका। तो पुतिन को असफलताओं को इस प्रमाण के रूप में लेना चाहिए। किस प्रमाण के रूप में? कि ये जो वार है वो कई सारी इरेशनलिटीज़ को दिखा रहा है। Russian President Vladimir Putin's announcement of a partial troop mobilisation. देखो, इस पार्शियल का मतलब होता है आंशिक। भाई एक तो होती है कंप्लीट, पूरी तरह से आप कुछ चीज़ कर रहे हो, एक होता है आंशिक रूप से कर रहे हो, तो उसको हम बोलते हैं पार्शियल। तो रूस के जो प्रेसिडेंट हैं पुतिन, इन्होंने एक घोषणा की है, क्या? आंशिक रूप से ट्रूप, ट्रूप का मतलब होता है सैन्य दल, सैन्य टुकड़ी। मोबिलाइजेशन, देखो मोबिलाइजेशन का मतलब होता है जुटाना या एकत्रित करना, एक पर्टिकुलर जगह पे जुटाना, एकत्रित करना, इसको हम बोलेंगे मोबिलाइजेशन।
पार्शियल ट्रूप मोबिलाइजेशन, तो मिस्टर पुतिन के द्वारा आंशिक रूप से सैन्य को या सेना की जो टुकड़ी है उसको मोबिलाइजेशन करने की जो बात की गई है, यानी कि सेना को इकट्ठा करने की जो बात की गई है, मार्क्स, तो उनका ये जो अनाउंसमेंट है, यहाँ पे ये जो मार्क्स आई ना, ये जो वर्ब है, ये आई है इस अनाउंसमेंट के लिए, यानी कि उनकी जो घोषणा है वह इस बात को चिन्हित करती है, इस बात को दिखाती है। किस बात को? एन अक्नॉलेजमेंट। अक्नॉलेजमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को स्वीकार करना, किसी चीज़ को मानना, यानी कि मिस्टर पुतिन जो हैं इस चीज़ को स्वीकार करते हैं ऑफ द लिमिट्स। लिमिट्स का मतलब होता है सीमाएं, of his special military operation in Ukraine. देखो यूक्रेन में ये जो वार चल रहा है ना, इस वार को मिस्टर पुतिन ने क्या नाम दिया है? स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन, विशेष सैन्य अभियान। मिस्टर पुतिन ने इसे युद्ध नहीं कहा है, वार नहीं कहा है, मिस्टर पुतिन ने इसे नाम दिया है स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन। तो कुल मिला के मिस्टर पुतिन का जो स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन है इसकी सीमाएं हैं, इस बात को मिस्टर पुतिन ने स्वीकारा है, ये हमें पता चलता है उनके अनाउंसमेंट से। जो अनाउंसमेंट उन्होंने किया है ना कि आंशिक रूप से वे जो है सेना को और जुटाना चाहते हैं in Ukraine. And a readiness, readiness का मतलब होता है किसी काम के लिए तत्पर होना, तैयार रहना किसी काम के लिए। तो मिस्टर पुतिन जो है तत्पर हैं किस चीज़ के लिए? टू एस्केलेट। एस्केलेट का मतलब होता है और ज़्यादा बढ़ा देना। कोई सिचुएशन मान लो पहले से ही तनावपूर्ण है, उसको आप और ज़्यादा तनावपूर्ण बढ़ा बना देते हो, तो आपने क्या किया, सिचुएशन को एस्केलेट कर दिया। तो कुल मिला के मिस्टर पुतिन जो हैं वे तत्पर हैं to escalate the conflict. Conflict का मतलब होता है संघर्ष, कि ये जो संघर्ष चल रहा है इस संघर्ष को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए मिस्टर पुतिन तैयार हैं। In response to, in response to का मतलब होता है किसी चीज़ को प्रतिक्रिया देते हुए। सेटबैक्स यानी कि मिस्टर पुतिन को या रूस को यूक्रेन की तरफ से जो विफलताएं हाथ लगी हैं, जो झटके रूस को लगे हैं, उनको प्रतिक्रिया देते हुए मिस्टर पुतिन तैयार हैं कि वे जो है इस कन्फ्लिक्ट को और ज़्यादा एस्केलेट करना चाहते हैं।
हिज ओरिजिनल प्लान, उनका जो ओरिजिनल प्लान था, मूल जो उनकी योजना थी वो क्या थी? Was to meet his military objectives. देखो टू मीट का मतलब है यहाँ पे प्राप्त करना, ऑब्जेक्टिव का मतलब है गोल, उद्देश्य। तो मिस्टर पुतिन ने जब युद्ध की शुरुआत की थी तो उनका प्लान क्या था? उनका प्लान था कुछ सैन्य उद्देश्य थे और उन सैन्य उद्देश्यों को मिस्टर पुतिन जो हैं प्राप्त करना चाहते थे। किस चीज़ के माध्यम से? थ्रू अ लिमिटेड वार, एक सीमित युद्ध के माध्यम से, through a limited war. He had mobilised more than one lakh fifty thousand troops and ordered. तो पुतिन ने इसके लिए क्या किया? उन्होंने जो है सेना को जुटाया। कितनी सेना को? लगभग डेढ़ लाख सैनिकों को, है ना, और जुटाया गया और उनको ऑर्डर दिया गया किस बात का? अ शार्प थ्रस्ट। शार्प का मतलब हो गया तीव्र और थ्रस्ट का मतलब हो गया किसी चीज़ को पुश करना, किसी चीज़ के लिए जोर लगाना। और इन सैनिकों को ऑर्डर दिया गया कि वे जो है शार्प थ्रस्ट इनटू यूक्रेन, कि वे जो है यूक्रेन में प्रवेश करें पर्टिकुलर क्षेत्रों पे, from multiple fronts. Multiple fronts का मतलब हो गया कई, और फ्रंट का मतलब होता है मोर्चा, यानी कि कई क्षेत्रों में या कई तरफ से जो रशियन सैनिक थे उनको यूक्रेन में घुसने को कहा गया। कब? ऑन फरवरी 24, इसी साल 24 फरवरी को। बट दिस प्लान, लेकिन मिस्टर पुतिन का ये जो प्लान था did not quite work as, तो उस प्लान ने जो है ठीक काम नहीं किया। और क्यों नहीं किया? देखो एज यहाँ पे आया है ना, इस एज का प्रयोग किया जाता है रीज़न को बताने के लिए, कारण को बताने के लिए। तो मिस्टर पुतिन के प्लान ने वर्क इसलिए नहीं किया क्योंकि जो यूक्रेनियन फोर्सेस हैं, यानी कि यूक्रेन की जो सेनाएं हैं, बैक्ड, उन्होंने जो है सपोर्ट किया, backed militarily and economically by the US. देखो किसी को बैक करने का मतलब होता है किसी को अपना समर्थन देना, किसी को सपोर्ट करना। तो यूक्रेन की, या जो आप कह सकते हो यूक्रेन की जो सेनाएं हैं, फोर्सेस का मतलब होता है सेनाएं, यूक्रेन की जो मिलिट्री है उसको समर्थन मिला, सपोर्ट मिला किस चीज़ का?
बैक यूक्रेनियन फोर्सेस बैक्ड सैनिक रूप से और आर्थिक रूप से अमेरिका और यूरोप के द्वारा यूक्रेन को मदद मिली। इसके कारण क्या हुआ? Slowed down the enemy's advances. इसके कारण ये हुआ, स्लो डाउन का मतलब है धीमा पड़ जाना। द इनेमी, इनेमी यहाँ पे आया है रूस के लिए, एडवांस का मतलब है आगे बढ़ना, कि रूस का जो आगे बढ़ना था वो धीमा पड़ गया। क्यों? क्योंकि यूक्रेन के द्वारा प्रतिक्रिया दी गई और यूक्रेन को सपोर्ट मिला हुआ था अमेरिका और यूरोप का। एंड और इस तरह से क्या हुआ, मेड द इन्वेजन। इन्वेजन का मतलब होता है अटैक, आक्रमण। Made the invasion costly for the Russians, और रशिया के द्वारा ये जो अटैक किया गया था ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ गया रशिया को, यानी कि ज़्यादा कीमत उन्हें चुकानी पड़ी। रशिया को शुरुआत में लगा था कि भाई यूक्रेन है, छोटा मोटा देश है, हम जैसे चाहेंगे वैसे कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन जब यूक्रेन को अमेरिका और यूरोप का सपोर्ट मिल गया, यूक्रेन ने जो है रूस का प्रतिरोध किया, तो अल्टीमेटली रशिया को भी कीमत जो है ज़्यादा चुकानी पड़ी। अर्लियर, पूर्व में, Mister Putin had to withdraw troops. Withdraw का मतलब है वापस लेना, ट्रूप्स का मतलब हो गया सेनाएं, सैन्य, सैन्य दल। फ्रॉम अराउंड का मतलब होता है के आसपास, Kyiv and Kharkiv. Mister Putin को क्या करना पड़ा? हैड टू, है ना, इसका प्रयोग किया जाता है इस तरह के जो वाक्य होते हैं ना आपके हिंदी के, करना पड़ा। तो Mister Putin had to withdraw troops, Mister Putin को अपनी सेनाओं को वापस लेना पड़ा। कहाँ से? कीव और खारकीव के आसपास से। एंड फोकस, और मिस्टर पुतिन को ध्यान केंद्रित करना पड़ा किस चीज़ पर? यूक्रेन्स ईस्ट एंड साउथ, कि यूक्रेन का जो पूर्वी और दक्षिणी क्षेत्र है उस पर फोकस करना पड़ा। वेयर, देखो यूक्रेन का जो पूर्वी और दक्षिणी क्षेत्र है यहाँ पर क्या है? Where the Russians, Russians made territorial gains. Territory का मतलब होता है क्षेत्र, है ना, टेरिटोरियल गेन का मतलब है आपने कुछ प्राप्त कर लिया। टेरिटोरियल गेन का मतलब है कि पर्टिकुलर क्षेत्र को आपने अपने कब्जे में ले लिया, आप, आपने अपने कंट्रोल में ले लिया। तो यूक्रेन के जो पूर्वी और दक्षिणी क्षेत्र हैं उनको रशिया ने अपने कंट्रोल में ले लिया था, तो इन क्षेत्रों में फिर जो है रशिया ने अपना फोकस किया। बट रशिया सफर्ड, देखो सफ़र का मतलब होता है झेलना, भुगतना।
Its first major battlefield defeat, लेकिन रशिया ने अपनी पहली बड़ी युद्ध स्थल पे हार झेली। कब? अर्लियर दिस मंथ, इस मंथ की शुरुआत में। कहाँ पर? खारकीव में। खारकीव ओब्लास्ट, ये एक पर्टिकुलर क्षेत्र का नाम है। इस पर्टिकुलर क्षेत्र में इस मंथ की शुरुआत में युद्ध स्थल पे रशिया को पहली बार जो है हार झेलनी पड़ी। In the Kharkiv oblast in the north east. अब ये जो खारकीव ओब्लास्ट क्षेत्र है ना, ये यूक्रेन का नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में क्षेत्र है। वेयर, यहाँ पर क्या हुआ, इट्स ट्रूप्स, यहाँ पे इट्स आया है किसके लिए? रशिया के लिए। रशिया की जो सेनाएँ हैं हैड टू रिट्रीट, रिट्रीट का मतलब होता है पीछे हटना। इन पर्टिकुलर क्षेत्रों में रशिया की सेनाओं को पीछे हटना पड़ा। In the face of, in the face of का मतलब होता है जब आप किसी चीज़ से टकराते हो, जब आप किसी चीज़ का सामना करते हो। तो यहाँ पर रशिया की सेना को पीछे हटना पड़ा। इसका कारण क्या था? किस चीज़ से टकरा गई रशिया की सेना? अ तो इसका इन द फेस ऑफ का दूसरा मतलब आप यह भी कह सकते हो के कारण। लाइटनिंग, लाइटनिंग का मतलब होता है very fast. Ukrainian counter offensive, offensive का मतलब होता है अटैक, हमला, आक्रमण, और काउंटर का मतलब है कि भाई जैसे मैंने आपके ऊपर अटैक किया, अब आप मेरे ऊपर भी अटैक करोगे, तो इसे कहेंगे काउंटर अटैक। तो रशिया की सेनाओं पर जब काउंटर अटैक किया गया यूक्रेन के द्वारा, और ये जो अटैक था ये बड़ा ही लाइटनिंग था, बहुत ही फास्ट अटैक था, इसके कारण क्या हुआ कि रशिया की सेनाओं को पीछे हटना पड़ा। दिस सेटबैक, यह जो नाकामयाबी है, प्रतीत हुई, to have quickened, to have, देखो टू हैव और इसके साथ में वी थ्री का प्रयोग, इसको हम बोलते हैं परफेक्ट इन्फिनेटिव। इसका प्रयोग किया जाता है किसी ऐसे, किसी ऐसे एक्शन को दिखाने के लिए जो कंप्लीट हो गया है। तो ये जो दिस सेटबैक, तो ये जो नाकामयाबी मिली रशिया को, प्रतीत हुई क्या कि इस नाकामयाबी ने क्या किया, टू हैव क्विकन्ड, और ज़्यादा तीव्र कर दिया किस चीज़ को, क्रेमलिन। क्रेमलिन यहाँ पे आया है रूस के लिए। क्रेमलिन्स मूव का, मूव का मतलब है कदम, कि इस नाकामयाबी ने रूस के कदम को और ज़्यादा बढ़ा दिया।
क्या था रूस का कदम, कौन से कदम को बढ़ा दिया? टू कंसोलिडेट। देखो कंसोलिडेट का मतलब होता है और ज़्यादा मजबूती देना, जैसे आपका कोई प्लान है उसे और ज़्यादा मजबूती देना, चीज़ें बिखरी हुई हैं उन सभी चीज़ों को समेकित करना, उसको भी हम बोलते हैं कंसोलिडेट करना। चीज़ें इधर उधर बिखरी पड़ी हैं, आपने उनको एक साथ ला दिया, इसे भी कहते हैं कंसोलिडेट करना। किसी चीज़ को आपने और मजबूत कर दिया, उसे भी कहेंगे कंसोलिडेट करना। तो फाइनली रशिया को जो हार झेलनी पड़ी, इसके कारण रशिया ने कदम उठाया और कंसोलिडेट किया, मजबूती प्रदान की इट्स पोजीशंस। रशिया ने अपनी जो पोजीशंस थी इन कैप्चर्ड, कैप्चर्ड का मतलब है जिसे आपने अपने कंट्रोल में ले लिया है, यूक्रेनियन टेरिटरीज, कि यूक्रेन के वे क्षेत्र जिनको रशिया ने अपने कब्जे में ले लिया है, वहाँ पर अपनी पोजीशन को और ज़्यादा सुदृढ़ बनाने के लिए रशिया ने कदम उठाए। प्रो रशिया सेपरेटिस्ट, देखो सेपरेटिस्ट बोला जाता है अलगाववादी, जो अलग होना चाहता है। इन प्रो रशिया का मतलब है जो रशिया को सपोर्ट करता है, जो रशिया समर्थक है। In Luhansk, Donetsk and Donetsk in the east and Kherson and Zaporo Zaporizhzhia in the south are now planning. अब देखो कि भाई ये जो पर्टिकुलर क्षेत्रों की बात कर रहे हैं ना हम, जैसे लोहांस, दोनेत्स्क, इसके अलावा ये खेरसन, तो ये जो क्षेत्र हैं इन क्षेत्रों में जो रशिया समर्थक अलगाववादी हैं वे ये प्लान बना रहे हैं, ये योजना बना रहे हैं टू होल्ड। होल्ड का मतलब आयोजित करना, कि आयोजित किया जाए क्या? रेफरेंडम। देखो रेफरेंडम का मतलब होता है लोगों का ओपिनियन लेना, लोगों की राय लेना, लोगों का मत लेना। तो ये जो लोग हैं ये प्लान बना रहे हैं कि भाई रेफरेंडम करवा लिया जाए, लोगों की राय ले ली जाए, किस बात के ऊपर? On joining the Russian Federation, कि क्या वे ये जो रूस है इस संघ को ज्वाइन करने के लिए तैयार है, कि भाई वे क्या वे रूस के साथ मिलने को तैयार हैं। एज जैसा कि यहाँ पे एज आया, जैसा कि द रिजल्ट्स आर नॉन, जैसा कि परिणाम पहले से ही पता है। मान लो यहाँ पे रेफरेंडम होता है तो उसके परिणाम पहले से ही पता है। यहाँ ज़्यादातर लोग प्रो रशिया हैं, अलगाववादी हैं, तो रशिया के फे-, फेवर में ही जाएंगे। Even before the first ballot is cast, देखो कास्ट अ बैलेट इसका मतलब होता है अपना वोट डालना। Cast ballot, cast a ballot इसका मतलब होता है वोट डालना, कि पहला मतदान डाला जाए इसके पहले ही रिजल्ट्स जो हैं वे बिल्कुल स्पष्ट हैं, साफ हैं।
The door is now shutting on the possibility, तो इस संभावना के प्रति जो है दरवाज़ा बंद हो रहा है। ऑफ अ नेगोशिएटेड, नेगोशिएटेड का मतलब होता है कोई ऐसा सॉल्यूशन या कोई ऐसा समाधान जिस पर बातचीत करने के माध्यम से पहुंचा जाता है, उसको कहेंगे negotiated settlement of the conflict based on the pre war borders. तो देखो ये जो संभावना थी ना कि भाई एक सेटलमेंट कर लिया जाए, नेगोशिएशन कर लिया जाए कि यूक्रेन और रशिया जो है नेगोशिएशन कर लें, बातचीत कर लें और इस कन्फ्लिक्ट को, कन्फ्लिक्ट का मतलब है संघर्ष की स्थिति जो होती है ना, उस कन्फ्लिक्ट को सुलझा लें। और किस किस आधार पे सुलझा लें, on the pre war borders, कि युद्ध की शुरुआत के पहले जो सीमाएं थी उनको आधार बनाकर इस कन्फ्लिक्ट को जो है सेटल कर लिया जाए। तो इसकी भी जो संभावनाएं हैं वे अब लगातार जो है बंद होती हुई नजर आ रही हैं। For mister Putin, mister Putin के लिए द एस्केलेशन, एस्केलेशन का मतलब मैंने आपको बताया कि सिचुएशन को और ज़्यादा तनावपूर्ण बना देना, और ज़्यादा मान लो कोई सिचुएशन जो कि पहले से ही टेंशन है तो उस टेंशन को और ज़्यादा बढ़ा देना। The escalation comes with added risk, कि भाई मिस्टर पुतिन जो है उन्होंने घोषणा की है कि भाई वे जो है युद्ध को और आगे बढ़ाएंगे। इसके अलावा उन्होंने इस तरह की भी बातें कही हैं कि ज़रूरत पड़ी तो वे न्यूक्लियर अटैक भी कर सकते हैं। तो ये जो एस्केलेशन कर रहे हैं मिस्टर पुतिन, यानी कि सिचुएशन को और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं विथ एडेड रिस्क, तो इसके साथ और कई जोखिम हैं और कई खतरे भी जुड़े हुए हैं। He went into Ukraine with limited forces, प्रारंभ में वे मिस्टर पुतिन ने यूक्रेन में प्रवेश किया सीमित सेनाओं के साथ। In the first place, in the first place का मतलब हुआ कि सबसे पहले मिस्टर पुतिन ने यूक्रेन पर जब युद्ध की शुरुआत की तो उन्होंने अपनी लिमिटेड सेनाओं के साथ इस युद्ध की शुरुआत की। बिकॉज, क्यों ऐसा, इसलिए ही न्यू, उन्हें पता था दैट अ जनरल मोबिलाइजेशन, कि अगर एक सामान्य रूप से सेना को पूरी तरीके से मोबिलाइज किया जाता है, यानी कि सेना को एक पर्टिकुलर क्षेत्र में जुटाया जाता है। देखो ये जो मोबिलाइजेशन है ना, इसके लिए एक पर्टिकुलर शब्द होता है हिंदी में, उसको हम बोलते हैं लामबंदी। लामबंदी का मतलब होता है कि भाई आपने क्या किया, सेना को एक पर्टिकुलर क्षेत्र में एकत्रित कर दिया, तो उसको बोलते हैं mobilisation. Because he knew that a general mobilisation, क्यों? क्योंकि मिस्टर पुतिन को पता था कि अगर उन्होंने जनरल मोबिलाइजेशन किया विच वुड नीड, और इसके लिए ज़रूरत होगी नेशन वाइड, नेशन वाइड का मतलब है देशव्यापी, कॉन्स्क्रिप्शन, कॉन्स्क्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, ये वन वर्ड में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। कॉन्स्क्रिप्शन का मतलब होता है अनिवार्य सैन्य भर्ती। तो मिस्टर पुतिन को पता था कि अगर लिमिटेड फोर्सेस से ज़्यादा अगर सैनिकों का उन्होंने प्रयोग किया तो इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी पूरे देश से अनिवार्य सैन्य भर्ती की जाए। तो, तो मिस्टर पुतिन को ये पता था कि उनका ये जो प्लान है ना कुड बी अनपॉपुलर, उनका ये जो प्लान है वह हो सकता है रूस की जनता को जो है पसंद ना आए और उनका ये जो प्लान है ना वो पॉपुलर बनने की बजाय अनपॉपुलर हो सकता था। ठीक है, उनको ये बात जो है क्लियर थी। But almost eight months later, later का मतलब होता है बाद में, लेकिन लगभग आठ महीनों बाद his war has not only failed, लेकिन आठ महीनों बाद ये जो युद्ध की शुरुआत मिस्टर पुतिन के द्वारा की गई थी, ये युद्ध न केवल असफल हुआ है, to meet its declared objectives. Declared का मतलब होता है घोषित, ऑब्जेक्टिव्स का मतलब होता है उद्देश्य, कि ये जो युद्ध है न केवल अपने घोषित उद्देश्यों को प्राप्त करने में असफल रहा है, मीट का मतलब प्राप्त करना, विच इंक्लूड्स, देखो जो युद्ध की शुरुआत की गई थी ना तो इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे, उद्देश्य थे, उनमें ये उद्देश्य भी शामिल था, विच इंक्लूड्स यूक्रेन्स डीमिलिटराइजेशन, कि यूक्रेन जो है उसका डीमिलिटराइजेशन कर दिया जाए, कि यूक्रेन का असैन्यीकरण कर दिया जाए, यानी कि यूक्रेन को सेनाविहीन बना दिया जाए। तो कुल मिला के ये जो प्लान था ये प्लान असफल रहा रशिया का। बट हैज़ ऑल्सो सीन, लेकिन इस युद्ध के द्वारा रशिया ने इस बात को भी देखा है, अ रीइनविगोरेटेड। देखो रीइनविगोरेट का मतलब होता है किसी चीज़ में नई जान डालना, नई एनर्जी डालना, नई ऊर्जा का संचार करना। लेकिन इस युद्ध के माध्यम से ये भी देखा गया है क्या अ रीइनविगोरेटेड नेटो, कि जो नेटो आप कह सकते हो कि ये जो नेटो संगठन है इसमें और ज़्यादा ऊर्जा आ गई है, और ज़्यादा जो है इसमें हमें ऊर्जा देखने को मिली है, और यानी कि नेटो जो है और मजबूत हुआ है। थ्रोइंग, थ्रो का मतलब है फेंकते हुए, प्रहार करते हुए। इट्स कलेक्टिव का मतलब हुआ सामूहिक, वेट बिहाइंड यूक्रेन। तो नेटो की जो सेनाएं हैं इन्होंने क्या किया है, सामूहिक रूप से अपना वजन जो है यूक्रेन के पीछे लगाया है, यानी कि यूक्रेन को नेटो ने एक ज़बरदस्त ऊर्जा के साथ सपोर्ट किया है।
एंड एक्सपेंडिंग इटसेल्फ, एक्सपेंडिंग का मतलब है विस्तार करते हुए, और नेटो ने क्या किया है, अपना विस्तार किया है। एक्सपेंडिंग इटसेल्फ फर्दर का मतलब है और आगे बढ़ते हुए, इनटू द रशियन बॉर्डर्स, कि रशिया की जो बॉर्डर्स हैं उन बॉर्डर्स में और ज़्यादा आगे नेटो ने अपना विस्तार किया है। By taking in, take in का मतलब है अपने कब्जे में लेते हुए, Finland and Sweden as its member. अब नेटो के सदस्य के रूप में स्वीडन और फिनलैंड भी शामिल हो गए हैं। तो इस तरह से कह सकते हैं कि भाई नेटो का जो है विस्तार हुआ है। Mister Putin and his defence minister Sergei Shoigu acknowledged, Mister Putin और उनके जो रक्षा मंत्री हैं उन्होंने इस चीज़ को स्वीकारा, द चैलेंजेस ऑन वेडनेसडे, कि जो भी चुनौतियां उनके सामने हैं ना, उन चुनौतियों को रक्षा मंत्री और मिस्टर पुतिन दोनों ने स्वीकारा बुधवार को। If Mister Putin who dialled up the nuclear threat, देखो डायल अप का मतलब होता है कि आपने आपने क्या किया, डायल अप का मतलब है कि आपने और ज़्यादा बढ़ा दिया किसी चीज़ की डिग्री को, किसी चीज़ की क्वालिटी को। Who dialled up the nuclear threat, यानी कि ये जो न्यूक्लियर थ्रेट का मतलब हुआ कि एक तरह से परमाणु युद्ध की धमकी, यह है न्यूक्लियर थ्रेट का मतलब यहाँ पे। तो मिस्टर पुतिन जिन्होंने क्या किया है, इस चीज़ को और ज़्यादा बढ़ा दिया है। किसको? कि उन्होंने इस चीज़ को बढ़ा दिया है कि ये जो परमाणु युद्ध का जो खतरा है ना, इसको बढ़ा दिया है मिस्टर पुतिन ने। तो यदि मिस्टर पुतिन ने ऐसा किया है, if Mister Putin said his troops are facing the best of the western military machines in Ukraine, Mister Putin ने कहा है कि उनकी जो सेनाएं हैं उनको सामना करना पड़ रहा है किस चीज़ का, the best of the western military machine in Ukraine, कि यूक्रेन में रशिया की जो सेनाएं हैं उन्हें पश्चिम के जो बेहतरीन आप कह सकते हो सैन्य मशीनें हैं उनका सामना रशिया को करना पड़ रहा है। तो एक तरफ तो मिस्टर पुतिन ने ये कहा, दूसरी ओर मिस्टर शोइगु जो हैं यानी कि रूस के जो रक्षा मंत्री हैं उन्होंने क्या कहा है, हुज मिनिस्ट्री यानी कि उनका जो डिफेंस विभाग है, हुज मिनिस्ट्री टिल नाउ, उसने अब तक क्या किया है, अवॉइडेड। अवॉइड का मतलब है किसी चीज़ से बचना। Calling the military operation a war, यानी कि मिस्टर शोइगु का जो ड-, ड-, की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है वो अब तक इस चीज़ से बचती रही है। किस चीज़ से? मिलिट्री ऑपरेशन को वार कहने से, इस मिलिट्री ऑपरेशन को युद्ध कहने से। Said Russia today is at war. और अब फाइनली मिस्टर शोइगु ने क्या कहा है, उन्होंने ये कहा है, देखो ध्यान देना, ये यहाँ से और यहाँ तक कॉमा टू कॉमा, ये क्या थी, एडिशनल जानकारी थी। इस वाक्य को इस तरह पढ़ो, Mister Shoigu said Russia today is at war with the collective West, कि अब तक मिस्टर शोइगु जो है वो इस बात से बच रहे थे, इस बात को अवॉइड कर रहे थे, यानी कि वे ये नहीं मान रहे थे कि यूक्रेन में जो हो रहा है वो वार है, वे कह रहे थे ये स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन है। तो फाइनली उन्होंने भी क्या कहा है, उन्होंने ये कहा है कि रशिया जो है आज इज़ एट वार। वो देखो एट वार का मतलब क्या है, एट वार का मतलब है कि भाई अब दोनों पक्ष जो हैं वे आमने सामने हैं, टकराहट में हैं और लड़ाई की सिचुएशन में है। विथ द कलेक्टिव वेस्ट का मतलब हुआ सामूहिक पश्चिम। कलेक्टिव वेस्ट का मतलब हुआ कि जो पश्चिम के पूरे की पूरे देश हैं, यानी कि अमेरिका के साथ ही यूरोपियन कंट्रीज भी आ गए इसमें। तो कुल मिला के उन्होंने कहा है कि रूस जो है लड़ाई का सामना कर रहा है पूरे पश्चिम से। Faced with battlefield setbacks, faced with का मतलब है कि भाई इस चीज़ का सामना करने के साथ, बैटलफील्ड का मतलब है युद्ध स्थल पे, और सेटबैक का मतलब है नाकामयाबी, विफलता, असफलता। तो युद्ध स्थल पे असफलता का सामना करने के साथ ही सैंक्शंस का मतलब होता है प्रतिबंध। देखो ये जो यूक्रेन युद्ध की शुरुआत हुई है ना, तब से अमेरिका और अमेरिका के जो सहयोगी राष्ट्र हैं उन्होंने रूस पे कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए हैं। एंड जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस, जियोपॉलिटिकल का मतलब हुआ भू राजनैतिक। इसके अलावा और भी कई भू राजनीतिक चुनौतियों का सामना रूस को करना पड़ रहा है। तो ये जो असफलता रूस को मिली है, जो प्रतिबंधों का सामना रूस को करना पड़ रहा है, इसके अलावा अन्य जो जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस हैं, इन सबको ध्यान में रखते हुए mister Putin believes, mister Putin ये मानते हैं एस्केलेशन, एस्केलेशन का मतलब है सिचुएशन को और ज़्यादा बढ़ा देना, is the way forward. The way forward का मतलब है आगे का मार्ग यही है। मिस्टर पुतिन को लगता है कि जिस तरह से सिचुएशन निर्मित हुई है कि पूरा वेस्ट जो है वो रूस के खिलाफ लड़ने को तैयार है, तो मिस्टर पुतिन को लगता है, मिस्टर पुतिन ये बिलीव करते हैं कि escalation is the way forward.
But there is no certainty, लेकिन इस बात की कोई निश्चित गारंटी नहीं है, निश्चितता नहीं है, दैट अ पार्शियल मोबिलाइजेशन, कि आंशिक रूप से अगर लामबंदी की जाती है, कि आंशिक रूप से मान लो सेना को जुटाया जाता है, है ना, तो इसके माध्यम से वुड प्रोड्यूस क्विक रिजल्ट, उसके माध्यम से रशिया को जो है शीघ्र परिणाम मिलेंगे, इसकी भी कोई निश्चितता नहीं है। एंड इट कुड, कुड का मत, कुड यहाँ पे आया है पॉसिबिलिटी के लिए, कि ऐसा भी हो सकता है, ये संभावना भी बन सकती है कि अगर रशिया जो है सेना का मोबिलाइजेशन करता है तो इसके माध्यम से ये भी हो सकता है, it could well trigger, trigger का मतलब है शुरुआत कर देना, अ साइकिल ऑफ एस्केलेशन, कि एस्केलेशन के साइकिल की शुरुआत हो सकती है। भाई मान लो रशिया ज़्यादा मात्रा में सेना को युद्ध मैदान पे उतारता है तो यूक्रेन को जो देश सपोर्ट कर रहे हैं वो ज़्यादा मात्रा में सेना को उतारेंगे, फिर रशिया और ज़्यादा सेना लेके आएगा, उधर से जो पश्चिम के देश हैं वे और ज़्यादा सेना को लेके आएंगे, तो कुल मिला के एक साइकिल, एक चक्र की शुरुआत हो सकती है ना, एस्केलेशन चक्र की जो है शुरुआत हो सकती है। ऑल दिस मीन्स, और इस सब का मतलब क्या है? इस सब का मतलब ये है that the war is entering a far more dangerous phase. इसका मतलब ये हुआ, फेज का मतलब होता है चरण, कि ये जो युद्ध है ये फार मोर, फार मोर का मतलब है कहीं अधिक, कि ये युद्ध जो है नॉर्मल की बजाय और भी ज़्यादा खतरनाक चरण में प्रवेश कर रहा है।